फाइट निम्बर देखो मैं इसको बहुत ही अससां तेरी किसे बनाता हूँ एक काम करते हैं यहां देखो मांच का one by two यहां multiply कर यहां मैंस का one by two से और यहां माझनास का two से multiply किए और यहां divide हो गया और कोई दिक्त तहीं है नो इतना लिख सकते हैं माइनस का 1 by 2, integration of, उपर दखो, 1 में से 2x घटा लेते हैं, मतलब यहाँ पर प्लस का 1 दिये हैं, और एक बार माइनस का 1, समझ गया ना, यानि कि यहाँ इसमें क्या किया है, एक जोड दिये हैं, और रूट अंडर 1 minus 2x, माइनस का 1 by 2, अब देखो, इसको मैं इसके साथ कर देता हूँ, इसके साथ इसको अलग डिभाइड करता हूँ, 1 minus 2x बटा मैं रूट अंडर 1 minus 2x, और minus 1 बटा रूट अंडर 1 minus 2x, इस तरह से कर सकता हूँ ना, चीट, चलिए, ठीके, कोई दिक्कत नहीं है इसे, चलो, देखो, अब इसके बाद क्या हो जाता है, minus का 1 by 2, यहां दोखो, यह रूट में है, और यह रूट में नहीं है, तो इससे कटेगा, तो एक बार आ जाएगा, रूट अंडर 1 minus 2x, और minus, यहां पे यह दखो, यह डिवाइड में, तो इसे मैं एक काम करता हूँ, यहां 1 by, रूट हटा कर, 1 minus 2x का पावर, 1 by 2 कर सकता हूँ ना, चीट, प्लियर है, इतना कोई दिक्कत नहीं है, minus का 1 by 2, अब देखो, यहां पे एक काम करता हूँ, minus का 1 by 2, यह न हो जाएगा, अब integration करदा, minus का 1 by 2, इसका integration, पावर में एक जोड़ेंगे, और पावर को नीचे लोट कर देंगा, 3 by 2 है ना, 3 by 2 नीचे जाएगा, और इसका differentiation करके, नीचे डिवाइड में हैगा, तो 1 का 0, यहां पे minus 2x का minus 2 है जाएगा, minus, यहां भी उसी तरह से, 1 minus 2x का पावर, एक जोड़ेंगे इसमें ना, तो 1 by 2 हो जाएगा, और 1 by 2 नीचे उतार देंगा, और into में क्या होगा, इसका differentiation, ठीक है, और plus में आपका सी, चलिए एक लाइन और थोड़ा सस्वाल होगा, यह 2 से 2 कटेगा, यहां भी 2 से 2 कट जाएगा, ठीक है, minus का 1 by 2, अंदर रखो क्या होगा, 1 minus 2x का पावर, 3 by 2, और बटा में 3 बचा है, minus का, ठीक है, और फिर minus, और यहां भी minus है, तो plus करते क्या, plus 1 minus 2x का पावर, 1 by 2, और plus में 3, यह हो जाएगा ना, चलिए, एक काम करते हैं अब, यहां पे ना, एक काम करो, इसको फ़ड़ा सा और, इतना भी अंदर ठीक है, लेकिन फ़ड़ा सा और simplify करते है, minus का 1 by 2, इसे मैं, लिख देता हूँ, 1 minus 2x, और into मैं, root under 1 minus 2, देखो, इसका पावर 1 by 2, इसका पावर 1 जूड़ेता तरह ही ना एगा, और बटा में आपका minus का 3 है, plus, इसे मैं, root under 1 minus 2x लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए, अब देखो, और यह नीचे तो इसके कुछ नहीं है, और plus में है, तो यह root under 1 minus 2x को यहांसे common कर सकता है, चलिए, तो यह minus का 1 by 2, अंदर से यह common हो जाएगा, root under 1 minus 2x, और plus में 3, तो यहां पाचेगा, 1 minus 2x बटा minus 3, है ना, और plus में 1, चलिए, एक काम करता है, यह minus तो उपर भी लगा सकता है, त अंदर LCM ले लो 3, तो यहां जागा, minus उपर लग गया है, 1 minus 2x और plus में 3, ठीक है, यह minus इसके साथ लम्य ने लगा दिया है, चाहो तो पहले ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, clear है, ठीक है, और root under है, 1 minus 2x plus 3, अच्छा देखना भाई मेरे, minus का 1 by 2, उपर देखना, minus का 1, plus का 2x, और यहां हो जागा, plus का 3, और बटा में 3, root under 1 minus 2x plus 3, उपर से एक काम करते हैं, simplify करते है, minus का 1 by 2, देखों, यहां का जागा, 2x plus 2, और बटा में 3, और root under 1 minus 2x plus 3, यह मैं answer लाने के लिए पकर रहा है, यहां से 2 common करो, तो इस 2 से 2 कर जागा, minus का 1 by 2 into 2, अंदर है, आपका x plus 1, बटा में 3, root under 1 minus 2x plus 3, जागो यहां 2 से 2 कर जागा, यानि की minus का 1 by 3, bracket के अंदर x plus 1, और फिर root under 1 minus 2x, और plus में c आपका answer आगा, यहीन answer आपका दिया है, question number